Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। बीपीसीएल पे मैं आपको 320 पे बाय करवाया, 324 पे बाय करवाया, 322 पे बाय करवाया। मैं आपका शॉर्ट टर्म टारगेट क्या लेके चल रहा था? 335। प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट क्या लेके चल रहा था? 355 से लेके 350 के अंदर हम लोग कहीं पर भी प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और स्टॉक के अंदर 359 से लेके 352 तक का ट्रेडेड वैल्यू है। अगर स्टॉक ट्रेडेड वैल्यू को लग के नीचे गिर जाए या स्टॉक उसके अंदर ट्रेड होता हुआ रिजेक्ट होके नीचे गिरे, हम लोगों को प्रॉफिट बुकिंग मिस नहीं होना चाहिए। इसीलिए मैं आपको बीपीसीएल के अंदर 355 से लेके 350 के इन बिटवीन प्रॉफिट बुकिंग करवा दिया। 20 डेज से लेके 40 days short term and 40 days से लेके 90 डेज का मेरा प्रोफेशनल शॉर्ट टर्म टारगेट था, जिधर मैं खुद सजेस्ट किया था थ्री थ्री, थ्री थर्टी फाइव पे 75% का कैपिटल निकाल दीजिए और 350 या 55 पे बाकी का 25% कैपिटल अपने बीपीसीएल में से आप निकाल सकते हो, सजेस्ट किया। अभी आप देख सकते हो स्टॉक क्या हुआ है, स्टॉक यहाँ पे रिजेक्ट हुआ है। कहाँ पे रिजेक्ट हुआ है? यहाँ पे। तो अभी मैं आपको नई एनालिसिस देने वाला हूँ बीपीसीएल पे कि नेक्स्ट टारगेट के लिए हम लोग होल्ड करें या ना करें। दोस्तों आगे जाने से पहले ये मेरा, अ, व्हाट्सएप नंबर है। अगर आपके पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक्स नेगेटिव है, कुछ स्टॉक्स पॉजिटिव है, समझ में नहीं आ रहा है कौन से स्टॉक को कब निकालना है, कहाँ पे निकालना है, कहाँ पे रखना है, दोस्तों आप मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट पोर्टफोलियो के अंदर कौन से स्टॉक्स निकालने हैं, नहीं निकालने हैं, मैं सजेस्ट कर दूंगा। आप मुझे आपका पोर्टफोलियो भिजा सकते हो। अभी मैं पूरी प्रीवियस एनालिसिस डिलीट करूंगा। अभी मैं दे रहा हूं न्यू एनालिसिस। न्यू एनालिसिस में अपने पास ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है और रिसेंट ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पे है और हमारा खुद का प्राइवेट जो फाइनल ब्रेकडाउन लेवल है वो यहाँ पे है, जो रिसेंट ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे है। अगर मैं ट्रेडेड वैल्यू लगा दूं तो ट्रेडेड वैल्यू यहाँ से यहाँ पे बन रहा है और यहाँ कहीं पर भी ट्रेडेड वैल्यू नहीं है, यहाँ पे छोटा सा ट्रेडेड वैल्यू है। स्टॉक यहाँ पे हुआ है रिजेक्ट। क्या हुआ है दोस्तों? रिजेक्ट। यानी कभी भी कौन सा भी स्टॉक अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे जाता है या ब्रेकडाउन लेवल पे जाके ट्रेडेड वैल्यू में ट्रेड करता है तो स्टॉक को रिजेक्ट होना जरूरी है। अगर स्टॉक बढ़ना भी चाहे तो अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे ही सपोर्ट लेता है। For an example previous breakdown level support 334। इसका मतलब ये है कि बीपीसीएल गिर के बढ़ने वाला है, इसीलिए मैं आपको नजदीक से नजदीक टारगेट देके 30 से 35 40 रुपए की प्रॉफिट बुकिंग करवा चुका हूं। अभी मैं सजेस्ट नहीं करता हूं कि स्टॉक के अंदर होल्डिंग लगाइए। स्टॉक तभी ऊपर भागेगा जब 359 से लेके ऊपर कहीं पर भी क्लोजिंग एंड ओपनिंग देगा तो ही स्टॉक में रैली है, वरना स्टॉक में रैली नहीं है दोस्तों। अगर मैं आपको एनालिसिस भी दूं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि 334 पे रीबाइंग करना है हमें स्टॉक में। अगर इस तरीके की बाइंग मिलेगी तो मैं अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल में अपडेट दे दूंगा दोस्तों। ये था मेरा एनालिसिस बीपीसीएल पे। अगर आपको स्टॉक के ऊपर एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.